इरान और इस्राइल के बीच में युद्ध के शुरुवार्थ हो गई हो और दुनिया पर जो संकट है वो और तीसरे विश्वी युद्ध के तौर पर नजर आ रहा है इन सब के बीच में मिडल इस्ट में तनाव जो है वो लगातार बना हुआ है और अभी तो तनाव की सिट नियाहू ने आमी को रेडी रहने के लिए कहा है इस्राइल की तरफ से कोई भी चूप न रह जाए ये बिंजमिन नियाहू इशौर करना चाहते हैं और कह रहे है कभी भी इरान पर एक्शन हम ले सकते हैं यानि कि इस्राइल की तरफ से कभी भी इस हमले का जवाब दिया ज कर सकता है जो इरान ने अभी पिछले दिनों इरान पर अटैक किया है जिस तरीके से इरान ने इसरेल पर अटैक किया ब्रोन के जरिये मिजाइल के जरिये इन सब के बीच में बेंजमिन नेतियनाहू साफ कर चुके हैं इसरेल के जो रक्षा मंत्री हैं वो साफ कर चुके हैं क कि हम इस तरह के हमलों पर चुप नहीं बैठने वाले हैं जवाब तो जरूर दिया जाएगा इन सब के साथ ही इरान को घुटनों पर लानी की तयारी भी अब इस्वेल की है और अब माना ये जा रहा है कि किसी भी वक्त आइडियफ हवाई हमला कर सकता है यानि कि इरान की तर है जो अभी का अपडेट है इरान ने 300 से जादा मेजाईलों से हमला किया इसरेल पर और अब इसरेल इसका जवाब देगा इसरेल और इरान की बीच में जो तनाव है वो पीक पर पहुंच गया है और दुनिया के कई देश इस संकट की तरफ देख रहे हैं अगर ये युद चिड़ता है और अगर ये युद और जादा विक्राल रूप लेता है तो फिर इससे दुनिया से कई और जो देश हैं वो प्रभावित होंगे और सिर्फ ऐसा नहीं है कि दो देश ही इसमें पिस्ते हुए नजर आएंगे महंगाई या फिर मंदी इन सभी चीजों के और ऑपरेशन की प्लैनिंग अब हो रही है यहां पर साथी साथ समझने की ये भी जरूरत है कि इसमाइल कानी जो की कमांडर है कुछ स्पोर्स का उसकी तरफ भी ये निगाहे क्यों है गाहार ऑपरेशन की जिम्यदारी ये पूरे तोर पर लेती हुए नजर आ रहे हैं मौ किसे एरान में तबाही आ सकती है या फिर अगर सेन ये ताकत को देखा जाए तो दोनों देशों में कौन आगे-कौन पीछे नजर आता है कुछ मामलों में इरान आगे दिखता है तो कुछ मामलों में इस्रेल पीछे दिखता है लेकिन इरान जहां पर महंगाई ओल्वेडी लोगों को परेशान किये हुए है बेरोज़गारी लोगों को परेशान किये हुए है और अलग-अलग वजों से इरान के लोग पहले से मु बार बार इस तरगे बैयानों को सामने ला रहां है कि इरान को बक्षेंगे नहीं इधर इरान कह रहा है कि पहले तो कुछ नहीं लेकिन अब कई गुना ज्यारा ताकत से इसरेल को जवाब देना होगा इरान के परमाणू फैसिलिटी को अगर निशाना इसरेल बनाता है तो इरान के लिए बड़ा नुकसान होगा लेकिन इरान भी से पहले 300 जिस तरीके से मिजाईल और रोन का इस्तमाल किया उससे भी बौकलाया हुआ इसरेल नजर आ रहा है और सबसे बड़ी बात ये कि शक्तिशाली देश अमेरिका की तरफ से इसरेल के कंधे पर हाथ रखा गया है और ये का गया है हम इसरेल की रक्षा के लिए प पॉलो किये जाएंगे आप जानिए जिसमें नंबर एक पर बेंजमिन नितिनयाहु जो कि इसरेल के प्रधान मंत्री है वो नजर आते हैं और उनी की तरफ से ये इंस्ट्रेक्शन दिये जाते हैं कि कब क्या कौन से कदम पर करना है साथी साथ वार केविनेट के सदसे हैं इसरेल में बेनी गैंट्स इनका भी बड़ा रोल है बड़ी भूमिका है जो कि युदि की इस्टिप अधर डाले हुए है जो वार केविनेट हम बार बार कहते हैं न ये वही वार केविनेट के लोग हैं रक्षा मंत्री हैं जो इसरेल के योब गैलिंट इस युद पर तो निकाहें लेकिन इसरेल के लोगों को भी कॉंफिडेंस में लेना है इरान को भी कड़ा जवाब देना है और इसलिए माना जा रहा है कि इसरेल अब हमला कभी भी कर सकता है इनके अलावा हर्जी हलेवी हैं जो की चीफ ऑफ जेनरल स्टाफ हैं इसरेल के वो भी कह रहे हैं क इरान ने जो किया अब उसका खम्याजा इरान को भुगतने का नंबर आ गया है इस सब के साथ ही एलिफ टॉमर है जो की वार वायू सेना प्रमुक है क्योंकि जब जब वार की सिति होती है जल थल नब यानि के हवा के जरिये जमीन के जरिये पानी के जरिये तीनों ही मोर्चों पर कैसे सामने वाले को खदेरना है या फिर कैसे अटैक का जवाब देना है ये सेराओं की भूमी का एहम रहती है ब्रिगेडिये जनरल गिलाड विरान है जो की चीफ है एरो स्पेस मेजाइल पोर्सेस के इसके साथ ही डेविड बार्णिया है जो की चीफ है मुसाथ के और अब जिस तरह की अभी तक की प्लानिंग है वार कैबिनेट के साथ लगातार मीटिंग्स बेंजमिन नेतेन्याहू कर रहे हैं वो इस्राइल जो की पहले से हमास के खात्मे के लिए मोचा लिये हुए है इदर आईडियाफ की जो तैनाती है वो है सैनिकों की चुटिया रद कर दी गए है सैने शक्ति को बढ़ाने की कोशिश ये लगाता हो रही है उदर हमास से तो मोचा ले रही थी लेकिन इदर इरान ने मुश्किले बढ़ाने की कोशिश की लेकिन इस्राइल अब पूरी ताकत के साथ इरान के इस हमले का जवाब देने की तयारी कर रहा है और साथी इरान जो कह रहा था हम अपनी तरफ से कोई हमला नहीं करेंगे अगर काउंटर अटैक होता है तो हम जवाब देंगे वहाँ इरान भी इस तरह की बयान बाजी करने लगा है कि अगर इस्रेल ने हमें हमें नुकसान पहुचाने की कोशिश की हम पर हमला किया तो फिर हम पहले से कहीं ज्यादा ताकत के साथ उस हमले का जवाब देंगे युदिके सिती बनी हुई है सवाल लोगों के जहन में ये है दुनिया की निगा है ठीके हुई है कि क्या ये जो युदिके सिती है तीसरे विश्व युदिकी तरफ तो नहीं ले जाएगा हमें इन सभी सवालों का जवाब इंडिया न्यूज वक्त वक्त पर आप तक पहुंचाएगा